Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ First aid के बारे में। First aid क्या होता है इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी, और जब भी हम जल जाते हैं तो उसके लिए First aid किया क्या लिया जाता है इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। तो देखिए, First aid जो है वो इमीडिएट ट्रीटमेंट यानी कि तुरंत देने जाने वाला ट्रीटमेंट है, जो कि जो भी पर्सन है अगर वो सिकनेस या इलनेस उसे हो जाती है या वो जल जाता है तो कोई भी ऐसी injury होती है तो उसको जो पहली ट्रीटमेंट दी जाती है उसे बोलते हैं First aid. ठीक है, अब जब First aid provide की जाती है, जब भी जो First aid है अगर हम प्रोवाइड करते हैं किसी भी पर्सन को, तो जो भी उसकी injury रहती है उस पर पहले लिया जाने वाला एक्शन जो रहता है उसे कहते हैं हम First aid. ठीक है, तो First aid जैसे चोट लगी है तो उसकी bleeding हो रही है तो हमें पता होता है हम कैसे उसकी bleeding रोक सकते हैं। जैसे हैंड में हो रही है तो उसका हैंड ऐसे ऊपर करके, मतलब फ्लो हैंड से जो ब्लड है वो फ्लो ना होने पाए, ऐसे हम उसको ऊपर की डायरेक्शन में रख के जहाँ से ब्लड फ्लो हो रहा है उसे दबा देते हैं तो ब्लड फ्लोइंग रुक जाती है। पर जब हम जल जाते हैं तब हमें क्या करना होगा इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एम क्या है First aid का। First aid का क्या एम होता है? तो एम जो है First aid का वो ये होता है preserve life, यानी कि जो First aid पहला दिया जाता है किसी भी कैजुअल्टी को, किसी भी पर्सन को जो घायल हो चुका है या उसे चोट लग चुकी है, तो जो First aid दिया जाता है, ट्रीटमेंट दिया जाता है, उससे हो सकता है उसकी life जो है वो बच जाए। उसको जो भी हम ट्रीटमेंट दे रहे हैं उसको अच्छे से अगर First aid treatment दे दिया जाएगा और तुरंत एम्बुलेंस को कॉल कर दिया जाएगा तो वो बच सकता है इंसान। सेकंड है प्रोटेक्ट द कैजुअलिटी. ठीक है, उसे कोई भी कैजुअलिटी हुई है तो वो फ्यूचर हार्म जो भी उसे होने वाला है, मतलब मान लीजिए आपने तुरंत ही एक्शन ले लिया उसके साथ, तो जो फ्यूचर हार्म होने वाला है उससे वो बच सकता है, वो सेफ हो सकता है। ठीक है, और उसे जो पेन हो रहा है, जो दर्द हो रहा है, उससे भी हम रिलीफ दिला सकते हैं अगर हम First aid जो ट्रीटमेंट है वो ठीक से दे देते हैं तो। ठीक है, तो एम ऑफ First aid यही है कि जो भी हम ये तीन स्टेप First aid के लिए जो भी हम करते हैं तो ये तीन स्टेप उसमें कवर हो जाते हैं। तीन तीन चीज़ें जो हैं वो फॉलो हो जाती हैं उसमें कि जो पर्सन है उसकी life भी बच जाएगी, जो भी उसे फ्यूचर हार्म होने वाला है उससे भी बच बचा जा सकता है और पेन से भी हम बच सकते हैं। ठीक है, तो ये एम होते हैं First aid के कि जब भी हम कोई भी First aid किसी को देते हैं तो उसकी life हम ऐसे सेव कर सकते हैं। अब बात करें अगर डिग्री की, burns ऑफ डिग्री कितना होता है, तो इस तरीके से फर्स्ट डिग्री बर्न रहता है, सेकंड डिग्री बर्न और थर्ड डिग्री बर्न। जब फर्स्ट डिग्री होता है तो हम बहुत ही स्किन के ऊपर जले होते हैं, सेकंड डिग्री में थोड़ा अंदर ज़ख्म हो जाता है, घाव हो जाता है, और थर्ड डिग्री में थोड़ा उससे और ज़्यादा हो जाता है। तो इसमें क्या रहता है, जब भी आप First aid ले रहे हैं burns के लिए तो हमें कोई और चीज़ें नहीं लगानी है उस पर। उसमें हमें क्या एक्शन लेना है वो मैं आपको बताती हूँ।
ये देखिए, सबसे पहले तो आपको जहाँ भी आग लग रही है वहाँ से खुद को रिमूव करना है और अगर आप जहाँ भी जले हैं तो उसको जो टैप वाटर मतलब जो भी फ्लोइंग वाटर रहता है उसमें अपना हाथ लगा लेना है, पैर जहाँ भी आप जले हो और उसके बाद उसे कवर कर लेना है। कभी भी हमें अदर थिंग्स यूज़ नहीं करनी चाहिए, जैसे कि टूथपेस्ट हो गया, आइस हो गई, बटर या ऑयल, ऐसी कोई भी चीज़ यूज़ नहीं करनी चाहिए। क्या होता है जब भी वो अब जैसे हम जल जाते हैं और हमने पानी में हाथ डाला तो हमारे हाथ जहाँ भी हम जले हैं उस प्लेस पर बबल्स आ जाते हैं, छोटे-छोटे बबल्स से उठ जाते हैं और उनके अंदर आपने देखा होगा पानी भी आ जाता है। तो वो वाटर जो बनता है वो खुद में ही एक मेडिसिन होती है। अगर वो वाटर जो वो बबल्स आए हैं तो समझ लीजिए आप जहाँ भी जले हैं वहाँ कोई निशान नहीं पड़ेगा कभी भी। जैसे ही वो बबल्स फूट जाएंगे, वो जो पानी है वो खुद ही एक मेडिसिन रहता है, आपके हाथ पर या पैर पर जहाँ भी आप जले हो वहाँ आ जाएगा और उसके बाद वो निशान जो रहता है वो नहीं आएगा। तो जब भी जलते हैं तो हमें इस इस प्रोसेस को फॉलो करना चाहिए। और मान लीजिए बॉडी पर आग फैलना शुरू हो गई है तो तुरंत ज़मीन पर लेट के हमें रोल होना शुरू कर देना चाहिए, जिससे आग जो है वो बुझ बुझ जाए। ठीक है, तो First aid fire जब भी लगती है, हम जल जाते हैं अगर, तो ये First aid हम Fire के बर्न के लिए लेते हैं। Fire बर्न के लिए ये First aid यूज़ किया जाता है। अब ये कुछ गोल्डन रूल्स हैं First aid के, ठीक है। सबसे पहले तो कोई भी injury हो रही है, कोई भी एक्सीडेंट हो रहा है तो घबराएं नहीं, काम डाउन हो जाएं। उसके बाद अपनी सेफ्टी अपने हाथ में रहती है, सेफ्टी फर्स्ट याद रखना होता है। अगर आप आग में भी फंसे हुए हैं तो खुद को कैसे बाहर निकालें ये सोचकर पहले खुद को बाहर निकालें। और emergency response system जो भी है वो आपको ध्यान में रखना चाहिए कि तुरंत एम्बुलेंस को कॉल कर दें। अगर आपको आग लग गई है, आपकी बॉडी पर आग फैलना शुरू हो रही है तो तुरंत ज़मीन पे रोल आउट होना शुरू कर दें। अगर आप जल भी गए हैं तो तुरंत फर्स्ट First aid जो लें, First aid लें, फर्स्ट स्टेप जो है वो केयरफुली लें, ठीक है। जो भी injured person है, अगर आप मान लीजिए अगर आप बाहर निकल आए हैं आग से और उसके बाद आप और लोगों की जान बचाने के काबिल हैं तो आप ध्यान रखिए जो भी पर्सन है injured है उसका ख्याल रखें, या आप किसी और की हेल्प कर रहे हैं उस आग से बाहर निकालने के लिए तो आप ये First aid जो है वो फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। अगर bleeding हो रही है तो उसे रोकने की कोशिश करें, ठीक है। और जो भी मतलब उस इंसान को घुटन फील ना हो, जो भीड़ भाड़ अगर इकट्ठी होती है तो उसे हटा दें। इस तरीके से अगर आप ये golden rule follow करते हैं तो आप ईज़िली किसी भी एक्सीडेंट के होने के बाद की सिचुएशन को सॉल्व कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। जब भी आग लगती है तो सबसे ज़्यादा यही प्रॉब्लम होता है कि लोग घबरा जाते हैं, इस वजह से जो छोटा सा एक्सीडेंट हो रहा होता है वो बड़ा बन जाता है। तो सबसे पहले तो घबराना नहीं है, काम डाउन रहना है। उसके बाद जो फर्स्ट स्टेप्स जो हैं इमरजेंसी रिस्पॉन्स करना है, खुद से बाहर निकलने की कोशिश करना है पहले। अगर बॉडी में आग भी लगती है तो जो जो आपको सॉल्यूशन बताया गया है उसको फॉलो करना है, ठीक है। इस तरीके से अगर आप ख्याल रखेंगे अपना तो आप कोई भी इंजरी होने से खुद को बचा सकते हैं, ठीक है। तो First aid का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है अगर कोई भी एक्सीडेंट होता है उसमें, तो आप अगर ये First aid जो फॉलो करते हैं, ठीक है, burns के लिए, तो आप जो भी एक्सीडेंट हो रहा है उससे बच सकते हैं। और ये गोल्डन रूल्स फॉलो करते हैं तो तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि ये गोल्डन रूल्स जो हैं ये सच में आपकी लाइफ प्रिवेंट करने के लिए हेल्प करते हैं, ठीक है। ये गोल्डन रूल्स जो लिखे गए हैं यहाँ पे, अगर आप इनको सच में ठीक से फॉलो करेंगे तो आपकी लाइफ भी बचेगी। और First aid अगर आप केयरफुली लेंगे तो आप किसी भी तरीके की आग हो उसमें से अगर खुद से निकलने की कोशिश करेंगे और उसके बाद सारा सॉल्यूशन करेंगे तो बिल्कुल आपको कोई हार्म नहीं होगा। और जो भी फ्यूचर हार्म होने वाले हैं First aid अगर आप ले लेते हैं तो उनसे भी आप बच सकते हैं। तो आज ये मैंने आपको First aid के बारे में बताया। सो थैंक यू.